हेलो दोस्तों, welcome back to the channel carigiri YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक और आज मैं आप लोगों के लिए गुड न्यूज लेकर आया हूं अबाउट मारुति सुजुकी स्विफ्ट, क्योंकि मारुति सुजुकी स्विफ्ट की जो लॉन्च डेट है ना वो रिवील हो चुकी है और आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूं अबाउट मारुति सुजुकी स्विफ्ट कि इसकी लॉन्च डेट क्या है, साथ ही Exterior में कौन-कौन से features मिल जाएंगे, Interior के अंदर क्या-क्या अपग्रेड्स मिलेंगे, कौन-कौन से features यहाँ पर आ रहे हैं, सेफ्टी के अंदर कौन-कौन से features हैं, साथ ही आपको प्राइसिंग क्या मिल जाएगी, कौन सा इंजन आने वाला है, यानी कि complete detail about Maruti Suzuki Swift. So दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से 5000 करा दो, क्योंकि इस तरीके के जो अपडेट्स हैं ना वो हम आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट के बारे में। देखिए, मारुति सुजुकी स्विफ्ट की जो लॉन्च डेट है वो जो निकल कर आई है वो है इसकी नाइन्थ मई 2024। अब काफ़ी लोगों के ये भी क्वेश्चन होंगे कि जो मारुति सुजुकी डिज़ायर है उसे कब लॉन्च किया जा सकता है। सो मारुति सुजुकी जो डिज़ायर है उसको इसके बाद लॉन्च किया जाएगा, बट पहले मारुति सुजुकी स्विफ्ट को लॉन्च किया जाएगा। अब बात आती है इसके Exterior की। देखिए, Exterior के अंदर अगर मैं बात करूँ ना तो काफ़ी सारे अपग्रेड्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, Interior में मिलेंगे। बट एक चीज़ मैं आप लोगों को उससे पहले बता दूं कि जो fourth generation Maruti Suzuki Swift है ना वो पहले जापान के अंदर showcase की गई थी, यानी कि लास्ट ईयर, और हमने वहां पर देखा था कि काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड्स और फीचर रिच जो मारुति सुजुकी स्विफ्ट है ना वो वहाँ पर, अ, showcase की गई है, लॉन्च की गई है। बट यहाँ पर एक चीज़ अलग है कि India के अंदर ना उतने सारे features आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो कि हाई टेक हैं, जैसे कि ADAS हो गया, साथ ही हाइब्रिड सिस्टम। अब उसका रीज़न ये है जो मुझे पर्सनली लगता है कि India के अंदर अगर ये दोनों चीज़ आ जाती है मारुति सुजुकी स्विफ्ट के अंदर तो कहीं ना कहीं जो कार की वैल्यू है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और मारुति सुजुकी स्विफ्ट अफोर्डेबिलिटी के लिए जानी जाती है और जो कंज्यूमर है ना वो भी उसी प्राइस टैग के हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट के। सो अगर हाइब्रिड आ गया तो कहीं ना कहीं जो कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और इस जो प्राइस टैग को ना कहीं ना कहीं ब्रेक कर देगी। तो मुझे पर्सनली लगता है कि मारुति सुजुकी स्विफ्ट के साथ में हाइब्रिड वगैरह और जो टॉप नॉच features हैं वो ला सकती हैं। स्टिल हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर आपको क्या-क्या features देखने के लिए मिल जाएंगे। Exterior की अगर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो आपको अपग्रेड्स देखने के लिए मिल रहे हैं फ्रॉम द करंट जनरेशन वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि परफॉर्मेंस, टेक, सेफ्टी, हर एक चीज़ आपको देखने के लिए मिलने वाली है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक स्पोर्टी लुक आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। जो इसके हेडलैम्प्स है वो पहले से, अ, स्लीकर और शार्पर हो चुके हैं। एक जो पतली डीआरएल है वो यहाँ पर ऑफर की गई है जिसका लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद अगर आप इसकी ग्रिल देखेंगे तो पहले से स्लीक कर दी गई है और ब्लैक ग्लॉस फिनिश के साथ में है एंड हनीकॉम्ब जो पैटर्न है वो भी वहाँ पर मिल जाता है। उसके बाद में अगर आप स्किड प्लेट देखेंगे तो वो भी ब्लैक ग्लॉस फिनिश के साथ में है।
जो बोनट है उसको भी काफ़ी ज़्यादा अपराइट कर कर एक स्पोर्टी लुक देने की यहाँ पर कोशिश की गई है। साइड लुक जब आप देखते हैं इस कार का तो वहाँ पर नए अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे और पतली जो क्रीज लाइंस है ना काफ़ी ज़्यादा शार्प पर, वो पूरी कार पर आपको इवन जो साइड से जा रही है ना वही कॉन्टिन्यूटी आपको रिवर्स रियर में और उसके बाद अगेन साइड में भी देखने के लिए मिल जाएंगी, जो कि इस कार को एक काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी अवतार दे देती है। एंड एक और अपग्रेड यहाँ पर आया कि जो इसका डोर हैंडल था रियर डोर्स के ऊपर, अब उसको शिफ्ट कर करना रियर डोर्स पर कर दिया गया है। पहले वो सी पिलर माउंटेड मिलता था तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इनकन्वीनियंस रहती थी। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको भी कभी अनकन्वीनियंस हुई है आ, इस आप लोग भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आप लोगों को भी कन्वीनियंस पॉइंट के हिसाब से जो C pillar mounted door handle था वो प्रॉब्लम क्रिएट करता था या नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि जो ओल्ड एज पीपल्स होते हैं हमारे घर में और जो छोटे बच्चे होते हैं वो कहीं ना कहीं इसको ऑपरेट करने में प्रॉब्लम होती तो थी, तो उस वजह से उस हर एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए मारुति सुजुकी ने अब उसको डोर्स पर माउंटेड कर दिया है। रियर में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी नए सॉर्ट ऑफ टेल लैम्प्स मिल जाते हैं, साथ ही जो कैमरा होगा वो अब आपको टेल गेट पर माउंटेड मिल जाएगा। And rear defogger, rear wiper, shark fin antenna तो यहाँ पर नहीं दिख रहा है, बट पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि swift के साथ में शार्क फिन एंटेना नहीं आने वाला है। हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प यहाँ पर देखा जा सकता है एलईडी के अंदर। बम्पर अगर आप रियर का देखेंगे तो वो भी पूरी तरीके से नया है एंड जो लाइसेंस प्लेट है वो भी आपको बम्पर पर प्लेस मिल जाएगी। तो ये कुछ लुक जो है वो आपको Exterior का मिल जाएगा। Interior की अगर मैं बात करूँ तो Interior के अंदर भी काफ़ी सारे अपग्रेड्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। सो कहीं ना कहीं जो Interior है ना वो फ्रॉन्क्स और बलेनो की आपको याद ज़रूर दिलाने वाला है। हालांकि कलर स्कीम के अंदर आपको चेंजेस ज़रूर देखने के लिए मिल जाएंगे एंड थोड़ा बहुत जो Interior है ना वो यहाँ पर चेंज किया जाएगा फ्रॉम द फ्रॉन्क्स और बलेनो। अब यहाँ पर आपको नया डैशबोर्ड मिलेगा, साथ ही यहाँ पर 9 इंचेस की स्क्रीन मिल जाएगी जिसके अंदर आपको जो प्रीमियम साउंड सिस्टम है वो ऑफर किया जाएगा। 360 डिग्री कैमरा हो गया, Apple CarPlay, Android Auto and जो प्रीमियम अपहोल्स्ट्री है वो भी यहाँ पर ऑफर की जाएगी। D cut style steering wheel जिसके अंदर टिल्ट टेलीस्कोपिक ऑप्शन पूरा होगा। तो ये ऐसे तमाम फीचर्स हैं जो कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाले हैं with the Maruti Suzuki Swift. अब काफ़ी लोगों का ऐसा कहना है कि जो वेंटिलेटेड सीट का ऑप्शन है वो भी हमें मारुति सुजुकी swift के साथ में देखने के लिए मिल सकता है, बट पर्सनली मैं नहीं मानता कि वेंटिलेटेड सीट्स यहाँ पर ऑफर की जाएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं जो एक प्राइस है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने की आशंका है इन फीचर्स की वजह से। और हो भी सकता है कि अगर मारुति सुजुकी इन फीचर्स को डालता है तो वो एक टॉप स्पेक वेरिएंट के साथ में कोई ऑप्शनल वेरिएंट होगा, बट यहाँ पर अगर वो सारे फीचर्स आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हाई प्राइस टैग हो जाएगा swift का।
सो, ये तो बात हो गई Interior की। अगर मैं बात करूं सेफ्टी की तो सेफ्टी के अंदर मल्टीपल एयरबैग्स, ABS plus EBD हो गया, VSM, HAC यानी कि हिल होल्ड कंट्रोल हो गया, व्हीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट हो गया, ऐसे तमाम फीचर्स हैं, 360 डिग्री कैमरा, वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे swift के साथ में। अब बात आती है Engine की। अब जो मेजर अपग्रेड किया गया ना मारुति सुजुकी swift के साथ में वो है इसका Engine. यहाँ पर अब हमें 1.2 लीटर का नया Z series engine देखने के लिए मिलेगा जो प्रोड्यूस करेगा 84 bhp और 114 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क। और उम्मीद ये भी है कि ये जो Engine होगा वो थोड़ी सी ज़्यादा जो mileage है वो हमें यहाँ पर देगा। माइल्ड हाइब्रिड टेक के साथ ही आएगा। काफ़ी लोगों का ऐसा कहना है कि हाइब्रिड यहाँ पर आएगा, बट पर्सनली मैं नहीं मानता कि हाइब्रिड यहाँ पर आएगा। तो माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम के साथ में हमें swift देखने के लिए मिलेगी। अब अगर मैं बात करूं इसके ट्रांसमिशन ऑप्शन की तो यहाँ पर हमें मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों मिलेगा, यानी कि AMT। अभी ये कंफर्म नहीं है कि ट्रांसमिशन ऑप्शन ऑटोमेटिक के अंदर कौन सा अवेलेबल मिलेगा, बट पर्सनली मुझे लगता है कि AMT यहाँ पर आने वाला है। अब अगर बात करूँ इसके प्राइसिंग की तो इसकी प्राइसिंग छः लाख दस हज़ार रुपये से लेकर साढ़े नौ लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस के आसपास रह सकती है। सो, दोस्तों ये था मेरी तरफ से एक update regarding the all new Maruti Suzuki Swift. मुझे ये अपडेट देना था आप लोगों को मारुति सुजुकी swift के बारे में कि इसकी जो लॉन्च डेट है वो रिवील हो चुकी है और आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है फॉर दिस कार, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।